जय हिंद दोस्तों। तो आज हम फिर से काफ़ी इंपॉर्टेंट वैकेंसी देखने वाले हैं जो कि ग्रेड बी ऑफिसर्स रिक्रूटमेंट से जुड़ी हुई है। सेंट्रल गवर्नमेंट की permanent vacancy Reserve Bank of India की तरफ से निकल के आ रही है, यानी RBI grade B officers recruitment. इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। इससे जुड़ी हुई जितनी भी बातें हैं जिसमें salary, syllabus, eligibility, job profile, exam pattern, सभी चीज़ें देखेंगे। काफ़ी शानदार अपॉर्चुनिटी और काफ़ी अच्छी जॉब प्रोफाइल है इसकी, क्योंकि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में आपको काम करने का मिलेगा। ग्रेड बी के पोस्ट होने वाले हैं। इनिशियल जो आपकी सैलरी रहेगी वो एक लाख सोलह हज़ार के आसपास आपकी ग्रॉस सैलरी रहेगी। नेट सैलरी भी आपकी इसी एटी नाइन्टी थाउजेंड के आसपास आपको पर मंथ मिलेगा। तो कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। एलिजिबिलिटी सिर्फ ग्रेजुएशन है, और भी कुछ पोस्ट है उनको भी देखेंगे। तो इसके बारे में देख लेते हैं सारी जानकारी, और इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, वहाँ आप ज्वाइन कर लें और पीडीएफ डाउनलोड करके खुद भी रीड कर सकते हैं। डिटेल नोटिफिकेशन इसका आउट कर आउट हो चुकी है, तो चलिए देख लेते हैं एक बार नोटिफिकेशन पे। तो देखिए, Reserve Bank of India Services Board Mumbai, advertisement number आप यहाँ पर देख सकते हैं, और यहाँ पर नोटिफिकेशन आउट हो चुका है ऑफिशियल वेबसाइट पे। Reserve Bank of India direct recruitment for the post of officers in grade B, जिसमें आपके जो वैकेंसीज हैं वो तीन वैकेंसी, एक जनरल डिपार्टमेंट में है, एक डीईपीआर है और एक डीएसआईएम है। ये क्या क्या है इसके बारे में अभी हम देखेंगे, बट आप ये मोटा मोटा जान लें कि ये तीन आपके डिपार्टमेंट से यहाँ पर आपकी वैकेंसी आ रही है। सबसे ज़्यादा लोग जनरल में अप्लाई करते हैं क्योंकि वहाँ पर ग्रेजुएशन सिर्फ एलिजिबिलिटी होती है। मोड ऑफ एप्लीकेशन हर एग्जाम की तरह यहाँ भी ऑनलाइन ही होने वाला है। ऑनलाइन आपको आवेदन करना है, rbi की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा और उसके थ्रू आप अप्लाई कर पाएंगे। सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लेते हैं। तो देखिए, website link open for online registration of applications and payment of application fee जो आपका रहेगा ये जुलाई 25 से लेकर अगस्त दो हज़ार सोलह, सोलह अगस्त 2024 तक आपका रहने वाला है। तो 25 जुलाई यानी आज के दिन से आप इसके लिए अप्लाई करना स्टार्ट कर सकते हैं और 16 अगस्त 2024 तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं शाम के 6 बजे तक, ठीक है। तो लास्ट डेट का आप ध्यान में रखेंगे, 16 अगस्त आपका लास्ट डेट है अप्लाई करने का। तो मैंने अभी बताया था आपको कि तीन डिपार्टमेंट में आपकी वैकेंसी है। सबसे पहले officers in grade B general में बात करते हैं, तो इसमें आपके पहले जो फेज़ वन ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा फेज़ वन का, वो आपका सितंबर आठ 2024 को होने वाला है, ठीक है। उसके बाद जो आपका फेज़ टू का पेपर होगा, paper one and paper three, sorry paper one two and three, तीन पेपर होते हैं फेज़ टू में मेंस में आपके। वो तीनों पेपर आपके कब होंगे, तो अक्टूबर उन्नीस 2024 को। ऐसे ही आप डीईपीआर में देखें और डीएसआईएम में देखें तो यहाँ पर इनके भी डेट सुनिश्चित कर दिए गए हैं पहले से ही। ये चेंज हो सकता है मे बी फर्दर, बट आप इसको ध्यान में रखेंगे कि ये आपके पास टेंटेटिव डेट है, शेड्यूल है, उस हिसाब से आप अपनी तैयारी को अंजाम दे सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए डीईपी का फुल फॉर्म क्या है, डीईपीआर का, तो department of economic and policy research. ये जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर officers in grade B DEPR, ये क्या है, department of economic and policy research है। उसके बाद डीएसआईएम की बात करें तो department of statistics and information management, ये आपका डिपार्टमेंट का नाम है, तो इसको आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। और ये डॉलर, ये बाकी जो सिंबल्स हैं इन सभी के मीनिंग क्या है वो आपको यहाँ पर मेंशन किए हुए हैं, तो इनको भी आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब नीचे आते हैं और जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसे भी देख लेते हैं एक बार। सबसे पहले देखते हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज क्या है और कहाँ से ये वैकेंसी आ रही है। Reserve Bank of India Services Board invites online applications from eligible candidates for the post mention below, ठीक है, in Reserve Bank of India. तो rbi में आपकी पोस्टिंग होगी, ठीक है। ऑफिसर्स इन ग्रेड बी, सबसे पहले आप देखिए जनरल में आपकी वैकेंसी यूआर कैटेगरी में सत्ताईस वैकेंसी है, ठीक है, तो इसको ध्यान में रखेंगे। जनरल में आपकी सत्ताईस वैकेंसी है यूआर कैटेगरी में, एससी में दस वैकेंसी है, एसटी के चार वैकेंसी है, ओबीसी उन्नीस वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस में छः वैकेंसी है, टोटल छियासठ वैकेंसी आपकी जनरल में आ रही है, ठीक है, इसको आप ध्यान में रखेंगे। बाकी ये पीडब्ल्यूबीडी कैटेगरीज के यहाँ पर आपको मेंशन की हुई है। ऐसे ही डीपीआर में आप देखें तो इसमें आपकी आठ वैकेंसी यूआर में है, एक वैकेंसी आपकी एससी में है, एसटी में छः वैकेंसी है और ओबीसी में पाँच वैकेंसी है। कुल मिलाकर के इक्कीस पदों में आपकी ईडब्ल्यूएस में एक वैकेंसी है, इक्कीस पदों में आपकी डीपीआर में वैकेंसी है और डीएसआईएम में दो, एक, चार और इस तरीके से आपकी टोटल मिलाकर के सात वैकेंसी आपकी इसमें आ रही है, ठीक है। तो कुल मिलाकर के नाइन्टी नाइन, नाइन्टी सिक्स पोस्ट पे आपकी ये वैकेंसी एडवर्टाइज की गई है, ठीक है। और बाकी जानकारी आप इसको यहाँ से रीड कर सकते हैं। हम जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसको देखते चलेंगे, ठीक है। और अब इस नोटिफिकेशन में आगे बढ़ते हैं और जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसे भी एक बार देख लेते हैं। अब बात कर लेते हैं एक बार पे स्केल की। तो selected candidates will draw starting basic pay, जो आपकी स्टार्टिंग बेसिक पे होगी वो पचपन हज़ार दो सौ Per month से होने वाली है। तो काफ़ी शानदार बेसिक पे है इसमें, ठीक है। In the pay scale, pay scale आपको यहाँ पर मेंशन की हुई है, इस पे स्केल को आप देख लेंगे। इसी पे स्केल पर आपकी ज्वाइनिंग होनी है और पचपन हज़ार दो सौ आपके स्टार्टिंग बेसिक पे होगा। इस बेसिक पे के ऊपर में आपको कुछ अलाउंसेज मिलेंगे, जिसमें आपका डियरनेस अलाउंसेज होगा, उसके बाद और भी बहुत सारे जितने भी अलाउंसेज यहाँ पर मेंशन किए हुए हैं वो सारी चीज़ें एच आर ए मिलेगी, ठीक है। स्पेशल ग्रेड अलाउंसेज है, लर्निंग अलाउंसेज है, कंपनसेटरी अलाउंसेज है, ठीक है। इस तरीके से ये सारी चीज़ें आपको मिलती रहेंगी। At present initial monthly gross emolument without H R A are एक लाख बाईस हज़ार सात सौ सत्रह। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सैलरी आपकी बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है। जो आप इनिशियली ज्वाइन करेंगे तो आपकी Per month gross salary बनेगी, एच आर ए हटा करके, एच आर ए इसमें ऐड नहीं किया गया है, फिर भी आपकी सैलरी एक लाख बाईस हज़ार सात सौ सत्रह रुपये बनने वाली है, ठीक है। और इसमें आप फिफ्टीन परसेंट अगर आप एच आर ए भी ऐड कर दें तो और आपकी सैलरी इंक्रीज़ हो जाएगी। तो ये एच आर ग्रॉस है, इसमें कुछ डिडक्शन भी होंगे आपके एन पी एस वगैरह में, तो आपके पास सैलरी काफ़ी वन लाख प्लस ही आने वाली है Per month, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी सैलरी है, इसको आप देख लेंगे एक बार, ठीक है। सीनियरिटी के यहाँ पर बात की जा रही है, ठीक है। आ, उसके बाद देखिए प्री रिक्विसाइट्स कुछ यहाँ पर है, इसको भी एक बार आप रीड कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी कंडीशंस, नेशनलिटी के बारे में यहाँ पर बता रखा है। एज लिमिट बात कर लेते हैं, क्या एज लिमिट रखी गई है। A candidates must have attained the age of twenty one years and must not have attained the age of thirty years, ठीक है। तो मिनिमम एज आपकी ट्वेंटी वन ईयर्स है और मैक्सिमम एज आपकी थर्टी ईयर्स रखी गई है as on July first twenty twenty four. तो एक जुलाई दो हज़ार चौबीस तक आपकी उम्र इक्कीस से तीस साल के बीच में होनी चाहिए, ठीक है। और आपका बॉन्ड जो है वो not earlier than July second nineteen ninety four and not later than July first two thousand three. तो इस एज लिमिट का ध्यान में रखेंगे। एज रिलैक्सेशन भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा, उसको ये कंडीशंस आप यहाँ से रीड कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद नीचे आते हैं, एग्जाम पैटर्न की बात, मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं, ठीक है। मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है तीनों डिपार्टमेंट्स में आपकी। सबसे पहले देखिए officers in grade B general में आपकी क्या रिक्वायरमेंट मांगी जा रही है। तो देखिए ग्रेजुएशन इन एनी डिसिप्लिन, किसी भी डिसिप्लिन में, वेदर साइंस में हो, कॉमर्स में हो, आर्ट्स में हो, आपके पास ग्रेजुएशन यानी स्नातक होना चाहिए तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। या नहीं तो इक्विवेलेंट कोई टेक्निकल या प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है जैसे कि बीटेक वगैरह है आपके पास, तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम सिक्सटी परसेंट आपके पास, लेकिन ग्रेजुएशन में आपके पास मार्क्स होने ही चाहिए, ठीक है, फॉर you are category यानी जनरल कैटेगरी। और बाकी एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू बी डी है उनके लिए पचास परसेंट आपके पास ग्रेजुएशन में होना जरूरी है। यानी तो पोस्ट ग्रेजुएशन है आप किसी भी डिसिप्लिन में तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, यानी तो इक्विवेलेंट कोई टेक्निकल या प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है मिनिमम पचपन परसेंट मार्क्स के साथ। तो इसको एक बार समराइज़ कर लेते हैं हम कि अगर आपके पास ग्रेजुएशन है तो मिनिमम सिक्सटी परसेंट चाहिए, सब्जेक्ट कुछ भी हो सकता है, स्ट्रीम कोई भी हो सकता है, ठीक है। और अगर आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन है तो आप उसके बेसिस पे भी अप्लाई कर सकते हैं, उसमें आपके पास फिफ्टी फाइव परसेंट मिनिमम होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम से, किसी भी सब्जेक्ट से, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ एक छोटा सा नोट भी दिया गया कि ग्रेजुएशन लेवल पे any such course from recognized university या institute that is taken after class twelfth and is at at least of three years duration, candidates possessing professional और technical qualification which are recognized by the government as equivalent to professional और technical graduation will be eligible for admission, ठीक है। तो कोई भी तीन साल का कोर्स क्लास ट्वेल्थ के बाद जिसको गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज करती है तो आप उसके लिए भी आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से आप देखिए डी ई पी आर, इस डिपार्टमेंट में आपकी क्या एसेंशियल क्वालिफिकेशन मांगी जा रही है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे आपकी कुछ कंडीशंस होती हैं क्योंकि ये सबके पास नहीं होती है, ठीक है, ये क्वालिफिकेशंस तो जनरल में तो आप सारे ही लोग अप्लाई कर सकते हैं। बाकी इसमें देखिए आप, a masters degree in economics और any other master's degree where economics is the principal constituent of the curriculum या syllabus, namely MA, MSc in quantitative uh, economics, mathematical economics, financial economics, business economics, agriculture economics, industrial economics और या तो आपके पास मास्टर्स हो इकोनॉमिक्स में, या नहीं तो ऐसा कुछ हो मास्टर्स डिग्री हो आपके पास जिसमें इकोनॉमिक्स प्रिंसिपल कॉन्स्टिट्यूएंट हो, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। बाकी ऐसे ही ये ए था, या तो आपके पास ये क्वालिफिकेशन हो, या नहीं तो आपके पास ये बी वाला कंडीशन, ये वाला क्वालिफिकेशन हो, या नहीं तो सी ये वाला क्वालिफिकेशन हो, इनमें से कोई भी क्वालिफिकेशन अगर आपके पास है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसको एक बार आप रीड कर लेंगे, ठीक है। वैसे आप देखिए डी एस I am में भी आपको यहाँ पर क्वालिफिकेशन मेंशन की गया है, स्टैटिस्टिक्स से जुड़ा हुआ है इसमें है, मास्टर्स डिग्री इन स्टैटिस्टिक्स या mathematical statistics, mathematical economics, econometrics और statistic and informatics, applied statistics and informatics with minimum fifty five percent marks और equivalent degree grade in aggregate in all semester और ईयर्स, ठीक है। यानी तो और करके आपको यहाँ पर और भी क्वालिफिकेशन मेंशन किए गए हैं, इनमें से कोई भी क्वालिफिकेशन आपके पास होगा तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आते हैं, ठीक है। ये सी जी पी ए वगैरह आपको कैसे कैलकुलेट करना है, अगर six point seven five C G P A ten point scale में तो वो सिक्सटी परसेंट के इक्विवेलेंट माना जाएगा। इस तरीके से आप इसको देख लेंगे एक बार, ठीक है। तो ये सी जी अब स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की हम लोग बात कर लेते हैं, ठीक है। कोई एक्सपीरियंस वगैरह नहीं है, फ्रेशर्स बिल्कुल इसके लिए अप्लाई करेंगे। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन देखिए, तो selection for the Post will be done through online और written examination in phase one and phase two and interview. तो तीन फेज हैं आपके, पहले फेज़ वन, फिर फेज़ टू, फिर इंटरव्यू। डिटेल स्कीम आपको नीचे दिया गया है, उसको देख लेते हैं एक बार। तो देखिए online examination centres for phase one, जो फेज़ वन का आपका एग्जाम होगा जनरल में, उसके लिए सेंटर्स आपके कहाँ कहाँ होंगे। तो देखिए स्टेट एंड यूटी यहाँ पर सेंटर आपको मेंशन किया गया है, जैसे अंडमान निकोबार में तो पोर्ट ब्लेयर है, ऐसी पंजाब में अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपके सेंटर इन सभी डिस्ट्रिक्ट्स में पड़ेंगे। अगर आप आंध्रा के लिए अप्लाई कर रहे से अप्लाई कर रहे हैं या मध्य प्रदेश से अप्लाई कर रहे हैं तो इन सभी डिस्ट्रिक्ट्स में आपके सेंटर होंगे। महाराष्ट्र में इन डिस्ट्रिक्ट्स में होंगे, बिहार में इन डिस्ट्रिक्ट्स में आपके सेंटर होंगे, ठीक है। इसी तरीके से अरुणाचल प्रदेश में ये होगा, दमन एंड दीव में होगा, गोवा में होगा, पणजी में, ठीक है। इस तरीके से हर स्टेट का आपको सेंटर यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो आपके जो भी स्टेट है उसके सेंटर आप यहाँ पे देख ले, तो सेंटर की भी आपको चिंता नहीं है, आपके स्टेट में इसका सेंटर होने वाला है। अब बात करते हैं, आप जब फेज़ वन क्लियर कर लेंगे तो फेज़ टू में आपके सेंटर कहाँ कहाँ पर होंगे। जनरल की हम बात कर रहे हैं अभी, डी आर जनरल में, ठीक है। यहाँ पर देखिए अहमदाबाद गांधीनगर में आपका होगा, बेंगलुरु में है, भोपाल में है, भुवनेश्वर में है, जम्मू, कानपुर, कोची, लखनऊ, ठीक है। ये कुल मिलाकर के आठ हो गए। और नीचे देखिए कोलकाता, चंडी चंडीगढ़, चेन्नई, गुवाहाटी, हैदराबाद, जयपुर, रायपुर, मुंबई, नागपुर, न्यू दिल्ली, पटना, पुणे, तिरुवनंतपुरम, ये सारे आपके फेज़ टू के सेंटर्स हैं, ठीक है। तो आपके नियर बाई जो भी है तो आपको ये मिलेगा। Centres for phase one and phase two for grade B, D P R और डी एस I am के लिए अलग सेंटर्स यहाँ पर आपको मेंशन किए गए हैं। तो अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो इसको भी एक बार आप रीड कर सकते हैं। अब बात करते हैं pre examination training for S C S T O B C P W officers in grade B general only, उनके लिए क्या ट्रेनिंग होने वाली है उसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी की बात कर लेते हैं तो काफ़ी मिनिमल है एप्लीकेशन फ़ी। यहाँ पर देखिए जो अच्छी वैकेंसीज होते हैं फीस भी वहाँ पर काफ़ी नॉमिनल है। Application fee and intimation charge क्या है यहाँ पर, एस सी एस टी और पी डब्ल्यू बी डी के लिए आपके हंड्रेड रुपीज़ है प्लस अठारह percent G S T. General O B C और ई डब्ल्यू एस के लिए साढ़े आठ सौ रुपये प्लस अठारह percent G S T, one thousand के आसपास आप मान सकते हैं। और बाकी जो वहाँ के स्टाफ है उनके लिए कोई फीस नहीं है, ठीक है। जो rbi के ऑलरेडी एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए कोई फीस नहीं है, ठीक है। तो इसको आप एक बार देख लेंगे। उसके बाद नीचे आते हैं और how to apply, तो ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू आपको अप्लाई करना है, वो आपको यहाँ पर मेंशन किया ही हुआ है, ठीक है। अब एग्जाम पैटर्न वगैरह देख लेते हैं। Last date for receipt of application हमने देखा था अभी सिक्सटीन ऑफ अगस्त 2024 आपका लास्ट डेट है अप्लाई करने का। शाम के छः बजे तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस आपको यहाँ पर दिए गए हैं, इसको भी आप एक बार रीड कर लेंगे, ठीक है। और नीचे आते हैं और जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो सब देख लेंगे हम, ठीक है। तो ये क्या प्री रिक्विजिट है, आप सारी चीज़ें ये अपना तैयार रखेंगे। फॉर्म भरते वक्त आपको इन सभी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। ये photograph, signature, left thumb impression, ये सारी चीज़ें आप इसको एक बार देख लेंगे, ठीक है। तो आपको उस टाइम पे उतनी दिक्कत नहीं होगी फॉर्म फिलअप करते वक्त, ठीक है। एप्लीकेशन फ़ी के बारे में यहाँ पर जानकारी दी गई है। Guidelines for scanning of photograph वगैरह आपको यहाँ पर मेंशन किया गया है। अब बात कर लेते हैं scheme of selection and syllabus for officers in grade B general, ठीक है। हम बेसिकली जनरल पे ज़्यादा फोकस करें क्योंकि इसकी एलिजिबिलिटी काफ़ी सिंपल है। तो देखिए selection will be online through online examination and interview. Examination will be held in two phases, ठीक है। फेज़ वन और फेज़ टू आपने देखा ही था। सबसे पहले जो आपका फेज़ वन का पेपर है जिसके बहुत सारे सेंटर्स थे, जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। This will comprise a Single paper of 200 marks, एक सिंगल पेपर होगा 200 मार्क्स के लिए होगा, will held on September 8 2024। Date भी आपको पहले से पता है, 8 सितंबर 2024 को। Depending on the number of candidates the examination may be held in multiple shift, ठीक है, अगर ज़्यादा कैंडिडेट्स होते हैं। A candidate however must appear for the examination in only one shift of the given day. The date and time and venue, ये सारी चीज़ें आपको बता दी जाएगी। तो इस 200 मार्क्स के पेपर में क्या क्या आने वाला है उसको देखिए। The paper will consist of general awareness के क्वेश्चन होंगे, इंग्लिश लैंग्वेज के क्वेश्चन होंगे, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के क्वेश्चन होंगे और रीजनिंग के क्वेश्चन होंगे। समय 200 प्रश्नों के लिए आपको 120 मिनट का समय आपको यहाँ पर मिलेगा। उसके बाद however separate timing will be allotted for each test, ठीक है, ये जनरल अवेयरनेस है, इंग्लिश लैंग्वेज है, क्वांटिटेटिव है, सभी, ठीक है, तो इसको आप ध्यान में रखेंगे। उसके बाद देखिए, candidates who secure minimum marks separately for each test as prescribed will be shortlisted for phase 2। इसमें आपको मिनिमम एक मार्क्स है उसको आपको क्वालिफाई करना है, वो क्वालिफाई आप कर लेते हैं, ठीक है, uh, हर फेज़ में, uh, तो आप फेज़ 2 के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे। Candidates who secure minimum marks separately for each test, ठीक है, as prescribed will be shortlisted for phase 2 of the examination based on the aggregate marks obtained in phase 1. The minimum aggregate cut-off marks of being shortlisted for phase 2 of the examination will be decided by the board in relation to the number of vacancies, जो कि आपकी कट ऑफ तैयार होगी उसके बेसिस पे यहाँ पर कहा जा रहा है, ठीक है। तो फिर जब आप फेज़ 1 क्लियर कर लेंगे, कट ऑफ क्लियर करके, तब आपका फेज़ 2 होगा जो कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन होने वाला है। इसमें देखिए ये भी ऑनलाइन है। The phase 2 online examination will be conducted on October 19 2024। तो समय आपके पास कम ही रहेगा इसके लिए भी। For the candidates who are shortlisted on the basis of result of phase 1 and based on the cut off decided by the board. तो फेज़ 1 में आपकी कट ऑफ बनेगी, वो कट ऑफ क्लियर करें और आपके फेज़ 2 में सिलेक्शन होगा। उसकी एग्जाम 19 अक्टूबर 2024 को होने वाला है। सेपरेट एडमिट कार्ड उसके लिए रिलीज़ की जाएगी। और इसमें आपके प्रश्न फेज़ 2 में कैसे आएंगे तो इसको देखें आप। पेपर 1, इसमें आपके 3 पेपर होने फेज़ 2 यानी मेंस में। इसमें पेपर 1 में आपकी इकोनॉमिक एंड सोशल इश्यूज़ के क्वेश्चन होंगे जिसमें 50% ऑब्जेक्टिव टाइप होगा और 50% जो आपके क्वेश्चन होंगे डिस्क्रिप्टिव टाइप होने वाले हैं, जिसके आंसर्स आपको कंप्यूटर पर टाइप करके लिखने हैं। तो answers to be typed with the help of keyboard. Candidates opting the to type the answers in Hindi may type with the answer of इधर स्क्रिप्ट और जो भी है, मतलब आपको टाइप करना पड़ेगा 90 मिनट्स, ठीक है। तो जो आपका पहला पेपर है उसमें इकोनॉमिक एंड सोशल इश्यूज के क्वेश्चन होंगे, 50% ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चन आएंगे उसके 30 मिनट्स आपको मिलेंगे और 50% जो डिस्क्रिप्टिव टाइप होंगे उसके लिए आपको 90 मिनट्स का समय मिलेगा, ठीक है। और मार्क्स आप 50-50 देख लेंगे, 100 नंबर आपका ये पेपर आपका होने वाला है। समय कुल मिलाकर के 120 मिनट आपको मिल रहा है। पेपर 2 आपका फिर होगा इसी में, जो कि अब ये हम फेज़ 2 की बात कर रहे हैं, 3 पेपर है। पहले पेपर का हमने देख लिया, अब दूसरा पेपर में क्या आएगा तो writing skills, English writing skills के आपके क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, जिसमें डिस्क्रिप्टिव होगा ऑब्वियसली, जो कि आपको टाइप करना है कीबोर्ड से। 90 मिनट्स का आपको समय मिलेगा, 3 प्रश्न आपके इसमें पूछे जाएंगे और 100 मार्क्स ये भी कैरी करेगा। पेपर 3 जो आपका होगा जनरल फाइनेंस एंड मैनेजमेंट से जुड़ा होगा, 50% ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसमें होंगे और 50% आपके इसमें भी डिस्क्रिप्टिव होंगे। 30 मिनट्स ऑब्जेक्टिव के लिए और 90 मिनट्स इसके लिए, कुल मिलाकर 120 मिनट आपको इसमें मिलेंगे। कुल मार्क्स इसमें भी आपके 100 ही होने वाले हैं। तो टोटल 300 मार्क्स का आपका मेंस है। For both paper 1 and paper 3 there will be 30 question and 50 marks for objective questions, ठीक है।
Some questions carrying two marks each and some carrying one marks each, तो वो आपको क्वेश्चन पेपर में देखने को मिल जाएगा। In case of descriptive questions six questions will be asked of which candidates will be required to attempt four question. जो डिस्क्रिप्टिव है, जैसे आपने देखा फेज थ्री में आपके ये नाइन्टी मिनट्स का जो पेपर है, इसमें आपके डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस होंगे। इसमें आपके छः प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें चार आपको कोई भी करने हैं, इसमें से दो पंद्रह पंद्रह मार्क्स के होंगे जो कि वेरी करेंगे डिफिकल्टी लेवल में, और दो आपके टेन मार्क्स टेन मार्कर्स होंगे, ठीक है। इस तरह से आपके ये पचास प्रश्न पचास मार्क्स के आपके ये क्वेश्चन होने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए ऑल क्वेश्चन पेपर्स जो आपके होंगे वो इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही टाइप होंगे। इसके बाद जब आप क्लियर कर लेते हैं तब आपका जो फेज़ थर्ड है सिलेक्शन का, जो कि इंटरव्यू का प्रोसेस होना है वो होगा, और फिर आपकी जो ज्वाइनिंग हो जानी है। Candidates will be shortlisted for the interview based on the aggregate marks obtained in phase two, जिसमें paper one, paper two, paper three तीनों के मार्क्स क्यूमुलेटिव होंगे, ऐड होंगे। तो आपका जो मेरिट बनना है वो फेज टू के बेसिस पे बनना है। The minimum aggregate cut off for being shortlisted for interview will be decided by the board. इसकी भी कट ऑफ बनेगी और फिर आप शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे और आपको पता करें। जो आपका इंटरव्यू है वो पचहत्तर नंबर का होगा, यानी सेवेंटी फाइव मार्क्स का होने वाला है। Candidates shall have to require to undergo personality assessment conducted by the bank before appearing for the interview. No marks will be allotted for the same and it will not form part of the final selection criteria. ठीक है। Uh, candidates may opt for interview either Hindi or English. Final selection will be through merit list which will be prepared by adding marks secured in uh, secured by candidates in phase two examination and interview and grace marks as applicable as per extant rules. ठीक है। तो फिर जो आपका फाइनल सिलेक्शन होगा वो किसके बेसिस पे होगा? uh, ये आपका फेज़ टू वाला पेपर और इंटरव्यू, इन सभी के बेसिस पर आपका फिर सिलेक्शन होना है। ये सिलेबस वगैरह आपको मेंशन किया है फेज़ टू में क्या क्या पेपर आएंगे, और उसमें जैसे आपका जो क्वेश्चन था पहला वाला पेपर में इकोनॉमिक एंड सोशल इश्यूज, उसमें क्वेश्चंस आपके इन सभी सेक्शन से आने वाले हैं, तो इनको आप देख लेंगे तैयारी करते वक्त। पेपर टू में जो आपके इंग्लिश के क्वेश्चन आने वाले हैं वो इन सभी सेक्शन से आएंगे, तो इसको भी एक बार आप देख लेंगे। ऐसे ही आप नीचे देखेंगे तो बाकी मैनेजमेंट वगैरह सारी चीज़ आपको यहाँ पर मेंशन की गई है, सारा सिलेबस आपको मेंशन किया गया है। और बाकी ऐसे ही डी ई पी आर के लिए और डी एस I am के लिए क्या पैटर्न होने वाला है वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मेंशन की गई। तो अगर आप इनके लिए भी एलिजिबल हैं तो आप इनको देख सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है तो आप इसको खुद से भी रीड कर लेंगे। जो जनरल वाली थी वो हमने बता दी आपको। तो ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, उसको आप डाउनलोड कर लेंगे। बुक्स की रेफरेंस वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पर दी गई है, तो आप काफ़ी इस पीडीएफ को यूज़ में ले सकते हैं, ठीक है। Thank you so much.